आपके साथ मैं हूँ चारूल शर्मा देश में कोरोना वाइरस की दस्तक से यूपी उत्रा खड़ में भी खलबली मच कई है आगरा से कोरोना के छे संदिक दुमरीजों का दिल्ली और एका लखनो में राच चल रहा है पिशले तीन दिनों के अंदर जिस तरह से लोगों में डर का महौल पैदा हो गया है उसे देखते हुए डॉक्टर किसी तरह की दहशत में ना आने की सलहा दे रहे हैं तो सरकार के इस तरह पर कंट्रोल रूम और आईसोलेशन बॉर्ट भी स्थापित कर दिये गए हैं साथी एडवाईजरी जारी की गई है लेकिन सवाल यह है कि कोरोना वेरस से लड़ने के लिए आखिर कितने तयार हैं क्या हम उतना बड़ा एतिहात कायम कर सकते हैं जो सरह चीन जैसा विकसित देश दुनिया को बता चुका है बातें तो बहुत सारी होती हमारे देश में लेकिन मौके पर चूक कर पच्चताने के हमारे पास कई उधारन रहे हैं कोरोना के आसन खत्रे के आएने में हम उन इस्तितियों और सावधानियों पर आज करेंगे बड़ी वहस जिन की सरकार और डॉक्टर हिदायत ने दे रहे हैं चीन समेत दुनिया भर के लिए कोरोना वायरस एक भयानक खत्रा बन गया है भारत में भी कोरोना वायरस का खत्रा बढ़ गया है गाज़ेबाद में कोरोना वायरस से संप्रमित मरीज से मिलने राज़दारी समेत देश के दूसरे हिस्से से कुल 30 केस पॉजिटिव पाई गए हैं अब तक कि अगर जानकारी की बात करने तो कम से कम साथ राज़दारी से की चपेट में हैं जिसमें तीन मामले केरल में पाई गए देश में कोरोना वायरस से मच्चे हाहकार के बीच सरकार इलर्ट पर है इस मसले पर संसत की इस वास्तर मंत्राले से जुड़ी स्थाई समिती की बैचक संसत में हुई यूपी और उत्राखन में कोरोना वायरस को लेकर भारी सतर्कता बरती जा रही और इसके तमाम इंतजामात पूरे कर लिए गए हैं यूपी सरकार ने कोरोना से निपटने के लिए लगनव में कंट्रोल रूम की स्थापना की है और हल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिया है साथी लगनव डियम ने एडवाईजरी जारी कर खुले में बिक रहे मास मचली पर रोक लगा दी है उत्राखन में भी जॉली ग्रांट एरपोर्ट पर स्वास्तविभाग ने अतिहातन बढ़ता है आगरा में मंगलवार को कोरोना वायरस के छे संदिक्द मरीज के सैंपल पुरे की लाद में भेजे गए और दिली के सब्दरजंग अस्पतार में भरती इन मरीजों की हालत फिलहाल अस्थर है नॉड़ा में कोरोना वायरस के संदिक्द मरीजों से लिये गए सभी नमूने निगिटिव पाई जाने पर सभी मरीजों को फिलहाल डॉक्टर्स की निगरानी में रखा गया है कोरोना वायरस पर आज जो सभा में केंद्रियस वास्ते मंत्री डॉक्टर हर्श वर्धन ने गुर्वार को बताया कि भारत ने डबलू एचो की सलहा पर 17 जनवरी से आविश्यक तयारी और कारवाई शुरू कर दी है नों ने बताया कि 4 मार्च तक देश में कोरोना वायरस के 29 सकरात्मक मामले सामने आए हैं बता दें कि गाज़ेबाद में एक मामला सामने आने के बाद पूरे भारत में कोरोना वायरस के 30 मरीजों की अब तक पुष्टी हो चुकी है जाज के लिए 34 लाग की विवस्ता की गई है इटली से दिल्ली आए 15 सेलानी कोरोना वायरस से फीड़ित है एम्स ने इसकी पुष्टी कर दी है इसके लिए मंत्रियों का एक समू भी इस्तिती की निगरानी कर रहा है आईए सुनाते हैं आपको कि आखिर इस मामले को लेकर कौन क्या कह रहा है 28,529 परसने परसने वाराज पर्ष्टी अंडर कोम्निटी सर्विलेंस और बीडायर इस मामले कोशाथ से निगरानी कोशाथियों। पर उनके साथ करार करके उनके साथ बात करके साथ मेडिकल कॉलेज और 820 बैट हमारे सभी जनपद चिकिसालोग पर हैं यह अलड़ी हमारे यहां से तैयारी कर दी गई है हर एक जनपद में हमारे मास्टर ट्रेनर भी हो गए हैं और आग्रा वाले घटना को लेके आपको अभ जाग रुकता फैले उनसे पूश्टास किये उनको चेक किये उत्तर परेश में आज के दिन में कोई भी पॉजिटिव केस हमारे पास नहीं है इन सब सैंपल आने के बाद और आज की जहां तक उसकी दरने की कोई आशकता नहीं है डॉक्टर मिटलेश ने आभी आपको बता है जो अपने मास्ट हमनों खरीते हैं वह हमारे मेडिकल कॉपरेशन से हमारे सारे अस्पतालों के लिए होता है तो एक हमारे अस्पतालों के लिए होता है थिए उसके वजहें से उसकी मांग बढ़ गई है जिसके बज़े से उप्र दां बढ़ गये हैं कोई भी मास लगाने की आवशकता नहीं है तर श्रकार को और आपिल की है और आपसे मैं भी अपील कर रहा हूँ कि इसको ले कर के कोई दहस्त में रहने कि आउसकता रही है कोरोना को देखते हुए लगनो डियम अविशिक प्रकाशनिक एडवाइजरी जारी करते हुए खुले में मीट अधप्रका मास और मचली की बिक्री पर रोक लगा दिया होटेल और रेस्चोरेंट को साफ सफाई और हाइजीन का ध्यान रखते हुए निर्देश जारी किये गए हैंसी के साथ दियम ने कहा कि जहांपर खुले में पशु रहते हैं वाहाँ पर फौगिंग की ववस्तशा की जाए साथी खुले में मास मचली बिकने वाले लागों में लोग जाने से बचेयं डीम ने बताया कि एरपोर्ट के साथ अस्पतालों में लोगों की स्क्रीनिंग और मॉनिटरिंग की जा रही है कोरोना वारल को लेकर डीम ने एक हल्प लाइन नंबर भी जारी कर दिया यह में बताया कि 05226000 और मॉबाइल नंबर 78397001432 पर डाइल करने पर लोगों को ततकाल मदद दी जाएगी प्रदेश सरकार पूरी तैयारियां कर चुकी है कोरोना को लेकर लोगों को डरने या घबराने की जरूरत नहीं है यह कहना है प्रदेश के स्वास्ते मंत्री जै प्रताप सिंग का उनसे खास बाचीत की हमारे समधा ता आलोक गुपता ने जै प्रताप सिंग जी प्रदेश में बाइजा स्कूल लेकर दाए अप्रस विवाग की क्या तैयारिया रिए अगर कई केस हाईगा तो हमारे डॉक्टर्स पूरी तर्य तर्य है वो इस इन्फेक्शन्स डिजीज को लेके पूरी से तयाए रहे हैं। अभी तक पेजिस प्रदीश के में कितने पेसेंट्स पाए गए हैं। क्या इस्तिती है ताजात पेसेंटी ? च्छे पेसेंट्स जो आगरा में पाए गे थे वो सरधर जंग में है और एक गाजियबार में है, जो ओपा है के रहो आज के माहुल से इस विशे को लेके नहीं होनागा, इसी को हम भर बार कहते हैं, कि मास्क की आवशकता नहीं है लोगोंके बीच में, ऐसा कोई इतना बड़ा infection नहीं है कि जो आपके और हमलों के बीच में जाके वो तुरन चलते चलते लग जाएगा जो infected वाले जो होते हैं जिनको हमने चिनहित कर लिया वो सीरा quarantine में होंगे या वो isolation में होंगे और उनको उटने दिन रखेंगे जब तक वो पूरा disease उनके body से निकलना जाए और इसमें इसकी कोई आशकता ही नहीं है मतवान में क्या स्थिती मानते हैं क्या स्थिती पूजी तरे के से नेंटर्म है हाँ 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 पूरी तरे नेंटर्म है लेकिन का कहना है कि मास को आने की कोई जरूरत नहीं है समाइक लिए लखनौस केवरामें समीम के साथ आलोग उपता करते हैं चर्चा की हमारे साथ चर्चा में मौझूद हैं लखनौसे प्रसित दॉक्टर मनीश रिवास्तव और समाजिक कारेकरता दिलिप यश्वर्धन दोनों कास मेवानों का मैं स्वागत करना चाहूंगी और सबसे पहले दिलिप जी मैं आपके पास आना चाहूंगी एक समाजिक कारेकरता होने के नाते आप कोरोना वारस जिस तरह से भारत में लगातार पैर पसार रहा है उसमें किसकी लापरवाही मानते हैं लगातार ये बाते कही जा रहे थी सरकार की ओर से कि हम तयार हैं प्रशासन भी तयार था लेकिन फिर भी 30 लोगों में पुछ्टी हो चुकी है अब तक तो कोरोना वायरस को लेकर लगातार पहले से ही ये बाते कही जा रही थी कि हम अलर्ट हैं हम तयार हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए लेकिन उसके बावजूद 30 लोगों में अब तक इसकी पुछ्टी हो चुकी है यानि अगर हम तयार थे तो आखिर कैसे कोरोना वायरस लगातार भारत में पैर पसार रहा है ये हैरान करने वाली चीज़े वह युक्त प्रदेश के स्वास्ते मंत्री जैस सिंग ने जिस तरह ये कहा कि मास्क पहनने की जरूरत नहीं है इतना बड़ा इंफेक्शन नहीं है कोरोना वायरस कहीं न कहीं ये सवाल भी खड़े करता है एक तरफ इस वायरस ने पूरे देश को हिला कर रख दिया है खुद प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इसको लेकर चिंता जाहर की मैं स्वास्ते मंत्री का ये कहना कि ये इतना भी बड़ा इंफेक्शन नहीं है क्याम जनता को इसके लिए मास्क लगाने की जरूरत पड़े तो ये भी तमाम सवाल खड़े करता है कोरोना वायरस के अब तक 30 मामले ऐसे हैं जो पॉजिटिव हो चुके हैं बाकी कई लोगों के सैंपल्स पूरे लाब भेजे जा चुके हैं चुलिए समाजिक कारेकरता दिलिप यश्वर्धन हमारे साथ जुड़े हुए हैं और प्रसिद डॉक्टर मनीश रिवास्तर जी भी हमारे साथ है दिलिप जी सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी आपसे जाना चाहूंगी सरकार पूरी तरह से तयार थी दावे तो यही किये जा रहे थे लेकिन उसके बावजूद आकर कहा कमील रहे गई कि तीस लोगों में अब तक पॉजिटिव हो चुके हैं ये मामले देखिए मैंने पहले भी किसी चैनल पर ये बात कही थी कि जो पर्यावर जो पॉलुशन है उसकी कोई टेरिटोरियल बाउंडरी नहीं होती है वो कहीं से भी कहीं पहुं सकता है पानी की बाउंडरी है जमीनों की बाउंडरी है हर चीज की बाउंडरी लेकर हवा की कोई बाउंडरी नहीं है और ये कहीं की भी गंदगी, कहीं का भी वायरस कहीं पर जाकर किसी को एफट कर सकता है उस सबसे बड़ी चीज है कि ये वायरस ना तो पॉलिटिकल बांटरीज देखता है ना जात देखता है, ना छोटा देखता है, ना बड़ा देखता है, ना अमीर देखता है, ना गरीब देखता है सरकार की अपनी तैयारियां थी, लेकिन सरकार हवा को तो नहीं रोक सकती है और अगर किसी आद्ग को कि यह कोई ऐसी वेसिबल चीज नहीं है कि जिसको रोका जा सके सरकार के अपने त्याराब थी सरकार के त्यारी यह हो सकती है कि अगर कहीं कोई चीज पाई जाएगी तो वो उसको क्योर कर लेगी prevention के लिए हम remedy सरकार नहीं ले सकते है वो कहीं न कहीं गंदगी से ही जनम लेते हैं और जैसा कि इसके बारे में सुनने आ रहा है कि चाइना से कहीं आउट बस्ट हुआ कुछ चमगादड़ लोगों न खाया एक्शुल इस्थिति क्या है मुझे नहीं पता बड़ जो कहानिया सुनने में आ रही है वो यही आ रही क्योंकि जैसे ही मौस्चर होता है मौस्चर में बहुत तरह के वाइरस जो है वो एक्टिवेट हो जाते हैं एफेक्टिव हो जाते हैं जब बहुत जादा गर्मी होगी और बहुत जादा सर्दी होगी तो वाइरस का प्रकोब कम हो जाएगा तो सरकार के दावे अपनी जग करनी है क्या सावधानी बरत नहीं है यह हम चाहेंगे कि आप हमारी जनता को बताएं पहला यह है की स्क्रीनि जो भी बंदा बाहर से आया है या सस्पेक्टेड है ऐसे बंदे जिनको कुछ स्पेस्पिक कंप्लेंट्स जित्ती भी फ्लू से रेटेड होती है हर घर में हर बंदा जानता है फ्लू मिन्स सर्दी जुखाम बुखार हेड़ेक्ट मसल्स क्रेंप ड्राउजीनेस बीकनेस अगर इससे रिडेटेड हमको कोई भी साइन और सिंटम मिलता है और कंटिनियूसली यह बना हुआ तीन से पास दित तक और साथ में बंदा कहीं से पास नहीं करेगा इस्पिट नहीं करेगा तो इसको होने की प्रोबिल्टी कम से कम बनती है और बिरूलेंस एक चीज़ होती है जिस कितनी पोटेंशियल में वह वाईरस जो है लीथल है तो इसकी ब्रिविलेंस ज्यादा है तो इसको प्रिवेंशन के लिए अपन लोगों क सबसे पहले hand wash means जो surgical procedure का hand wash है उसमें माल दीजे अपन को 60 seconds से लेके 2 minutes तक hand wash कर रहा है पानी से पानी अपने हाथ पे डाले वेट कर ले वेट करने वेट करने एक बाद soap ले ले और soap को properly palm to palm उसके बाद finger का head उसके बाद इसके बाद प्रापर्ली वाश करें टेप वाटर से इन steps को फालो करें तो पहला एक चीज हो सकता है hand wash right दूसरा step क्या हो सकता है कि अपन लोग जितनी भी public places में अगर कोई बंदा हम लोगों को ऐसा मिल जाता है जी suspected है उसको आइसोलेट करें उसको disease screening के लिए promote करें चुकि अभी इतना जबर्दस्त इंफाम जबर्दस्ती स्टेटस पर यह नहीं आया है कि हर बंदे को हमको suspect के score देखना means basically we had to find कि हम जो बंदा कहीं से माइग्रेट करके आया है और उसको लगातार हिस्ट्री में तीन से पास दिन तक समस्या बनी हुई है कि उसका fever भी है headache भी है leg cramp भी है muscles crumb भी है right drowsiness भी है तो सारी compliance को एक साथ associate करें government ने कुछ specific institutions बना रखे हैं वहां पर सैंपल की screening होगी अगर पॉजटी पाया जाएगा तो उसको isolate करके करेंगे क्योंकि सिर्ट individually इस virus को अगर focus करेंगे तो यह virus अपना primary resultant नहीं सो करेगा जो भी issues आते हैं वो secondary infection के वज़ा से होते हैं तो prevention पर अपन लोगों ने तीन काम करना है पहला hand wash दूसरा बंदागर मिल गया है उसको isolate करना है तीसरा mask का प्रयोग कर सकते हैं mask ना मिलने की स्थितिवे कोई भी अगर female है male है तो हम लोग जो यह general use करते हैं रुमाल वायरा उसको हम लोग पाइकिंग कर सकते हैं रुमाल से जितसे हम लोग भी squeeze करें कफ करें या साबने वाला squeezing कफी करें तो वो direct contact में हमारे ना है और बाकी इसकी रही बात है उसकी कि यह impact तो मालीजिए तीन दिन से start करेगा 14 दिन तक रखेगा कम से कम 6-8 feet की दूर जरूरत है लेकिन उसके बावजुद अभी स्वास्ते मंत्री को भी आपने सुना गण और ने कहा कि मास्क पहने की तो जरूरत है ही नहीं हाला कि मार्केट में हम देख रहे हैं कि कितनी shortage मास्क की भी है सैनिटाइजर की भी है लेकिन उसके बावजुद हम देख रहे हैं कि इस तरह से इंतजाम नहीं हो पा रहे हैं तो किसकी कमी मानते हैं आप इस पूरी चीज़ में? देखे अगर आप धरातल पर बात करेंगे तो कहीं नगे ब्लैक मार्केटियर्स की जभी चान्दी हो जाती इन सारे रियूमर्स के साथ में क्योंकि ये रियूमर तो नहीं है एक्चुलिटी है लेकिन उसको जादा फैला दिया जाता है और कई बार बिजनेस स्टड़िटी के हिसाद से को फैला आ जाता है और आपने सुना पता ही है आपको कि सेनिटाइजर्स मार्केट से गायब हो गये मास्क अवेलेबल नहीं है तीन दिन बाद आएंगे आज ही मैंने एक टेमिस के हैं पूछ वाएद उसने कहा कि तीन दिन बाद सेनिटाइजर्स आएंगे और वो डबल रेट पर आ रहे हैं तो मुद्धा ये है कि आपकी नाग ढगी होनी चाहिए और आपका दूसरे वेक्टिस से डारेक्ट कांटेक्ट नहीं होना चाहिए तो वो कांटेक्ट आप अपने रुमाल के तुरू भी रोक सकते हैं आप अपने जो रुमाल हम लोग जनरली यूज़ करते हैं वो बांग दीजिए मार्स कोई मेडिकेटड मास्क नहीं होता है उसका परबस सिर्फ उतना होता है कि आपकी जो इनहेल करने की प्रक्रिया है वो दूसरे वेक्टिस से ट्राने ना पाए ताकि वो इस नीज़ कर रहा है या चीक रहा है या खांस रहा है तो उसके वाइरस आप तक ना इंफेक्ट कर पाएं तो ये चीजे हम प्रिकॉशन के तौर पर डॉक्स आपने बहुत अच्छे से डिटेल्ट बताया हमें करना चाहिए और जो मास्क नहीं है सेनिटाइजर नहीं है ये मैंनेस्टर रिपीट कर रहा हूँ कि जो ब्लाइक मार्केटियर्स हैं उनके लिए पर एक अच्छी चांदी हो गए उन्हें डबल पैसे कमाने का एक मौका मिल गया है जी आखिर में मनीशी आपके पास आना चाहूंगे एक सवाल ऐसा है जिसकी मुझे खास्तों पर कहा गया था कि इस बारे में जरूर पूस्ट नहीं इए एल्कषॉल कंजब्शन को लेकर जो बातें चल रही हैं क्या वाग गई एल्कषॉल कंजब्शन से कोरोना वायरिस का कोई लिंक है उसके कंजब्शन से ये चीजें सही हो सकती है या फिर सिफ़ी अभवा हैं शौकीनों ने अपने लिए इस तरह की अभवा उड़ा दिया ताकि कोई खत्रा ना हो ताकि आराम से आप उसका सेवन कर सकें कि इस तो सबसे पहले हमको यह बहुत इजी आस्पेक्ट में सबजना पढ़ेगा कि किसी भी फार्म में अलकोहर जैसे ही बोड़ी के अंदर जाएगी कोई में कोई ड्राब्रेक्ट करेंगी कहीं से भी कोई ऐसा मैंने अभी तक तो इस्टडी नहीं किया कि अलकोहर पीने के किसी वंदे को वाईरस से दर्दे का पावर मिल जाएगी इमुनिटी और कमजोर हो जाएगी जो सेकंडरी कंप्लेंट्स है चाहे वो किद्नी से रिलेटेड हो चाहे वो लीवर से रिलेटेड हो चाहे वो इम्यूनिटी से रिलेटेड हो चाहे उसकी ग्रूमिंग से हो आपको वाइरस कोई इंपेक्ट नहीं करेगा इंपेक्ट करेगा तो कम करेगा ऐसा कोई एधेंटिकाजेशन नहीं है यहकीनिंए उमीद की जा सकती है कि लोगों को जवाब मिल गया होगा काफी अवाऑ इस तरह की पैल रहीं थी फिल्हाल वक्त कम है मेरे साथ चर्चा में जोने के लिए मेरे दोनों खास मेमानों का बहुत बहुत शुक्रिया दिलिब जी बहुत बहुत शुक्रिया दॉक्टर मनीश बहुत बहुत शुक्रिया मैं उम्मीद करती हूँ कि जो जानकारिया आपने महया कराई है मायर दशकों को उनके लिए लाब दायक रहेंगी बहुत बहुत शुक्रिया चले तो सरकार ने जितने दावे किये ते उस हिसाब से सरकारी इंतजाम तो फिलाल नाकाफी नजर आए है लेकिन सवाल यह है कि अगर सरकार इस तरह से तयार थी तो कोरोना वाइरस लगातार कैसे भारत में अपनी जड़ें जो है में लगातार इजाफा हो रहा है मेरे साथ इस खास पेशकर्ष में फिलाल इतना ही आप बने रहें सहारा समय के साथ सहर अपना